ramayan काल, अरण्य काल, दंणडक वन मे विराध वध। sita और लक्ष्मण के साथ राम ने दंणडक वन में प्रवेश किया। वहाँ पर उन्होंने ऋषि मुनियों के अनेक आश्रम दृष्टिगत हुए। वह क्षेत्र अत्यंत मनोरम था। वहाँ पर बड़ी बड़ी यज्ञशालाएँ थी तथा हवन सामग्री भी प्रचुर मात्रा में उपलब्ध थी। उन आश्रम में तेजस्वी rishi muni अपनी आध्यात्मिक साधना में लिप्त रहा करते थे। वीर तपस्वियों के वेश में ram lakshman को देखकर वे समस्त rishi muni अत्यंत प्रसन्न हुए। राम, sita और लक्ष्मण का समुचित सत्कार करने के पश्चात बोले, हे राघव, यद्यपि आप van में हैं, किंतु हमारे लिए आप ही राजा हैं। हम वनवासियों की रक्षा करना आपका परम कर्तव्य है। आत्मचिंतन में व्यस्त रहने वाले यहाँ के निवासी तपस्वियों को दुष्ट राक्षस निर्भित निर्विघ्न रूप से ईश्वर आराधना नहीं करने देते। वे उनकी तपस्या में विघ्न तो डालते ही हैं, साथ ही साथ निपराध तपस्वियों की हत्या भी कर डालते हैं। इसलिए हम आपसे आग्रह करते हैं कि हे रघुनंदन, आप उनसे हमारी रक्षा करें। रामचंद्र ने उन्हें आश्वस्त किया, वे शीघ्र ही इन राक्षसों का विनाश कर इस क्षेत्र को निरापद कर देंगे। वहाँ से उन्होंने महावन में प्रवेश किया जाना नाना प्रकार के हिंसक पशु और नरभक्षक राक्षस निवास करते थे। ये नरभक्षक राक्षस ही तपस्वियों को कष्ट दिया करते थे। कुछ ही दूर जाने के बाद बाघंबर धारण किए हुए एक पर्वतकार राक्षस दृष्टिगत हुआ। वह राक्षस हाथी के समान चिघाड़ता हुआ sita पर झपट पड़ा। उसने sita को उठा लिया और कुछ दूर जाकर खड़ा हो गया। उसने राम और लक्ष्मण को संबोधित करते हुए कहा, तुम धनुष बाण लेकर दंणडक वन में घुस आए हो। ऐसा प्रतीत होता है कि तुम्हारी मृत्यु निकट आ गई है। तुम दोनों कौन हो? क्या तुमने मेरा नाम नहीं सुना? मैं प्रतिदिन ऋषियों का मांस खाकर अपनी भूख शांत करने वाला विराध हूँ। तुम्हारी मृत्यु ही तुम्हें यहाँ ले आई है। मैं तुम दोनों का अभी रक्तपान करके इस सुंदर स्त्री को अपनी पत्नी बनाऊंगा। उसके दम युक्त वचनों को सुनकर ram lakshman से बोले, भैया, विराध के चंगुल में फंसकर sita अत्यंत भयभीत एवं दुखी हो रही है। मेरे लिए यह बड़ी लज्जाजनक बात है कि कोई अन्य व्यक्ति उसका स्पर्श करे। पिताजी की मृत्यु तथा अपने राज के अपहरण से मुझे इतना दुख नहीं हुआ जितना आज भयभीत sita को देखकर हो रहा है। मुझे यह भी नहीं सूझ रहा है कि दुष्ट से sita की कैसे रक्षा करूं। राम को दीन वचन कहते सुनकर लक्ष्मण ने क्रोध होकर कहा, भैया, आप तो महापराक्रमी हैं। आप इस प्रकार अनाथों की भांति क्यों बात कर रहे हैं? मैं अभी इस दुष्ट राक्षस का संहार करता हूँ। फिर विराध से बोले, रे दुष्ट, अपनी मृत्यु के पूर्व तू हमें अपना परिचय दे और अपने कुल का नाम बता।
विराध ने हँसते हुए कहा, यदि तुम मेरा परिचय जानना ही चाहते हो तो सुनो, मैं जय राक्षस का पुत्र हूँ। मेरी माता का नाम सहद्रा है। मुझे ब्रह्मा जी से यह वर प्राप्त है कि किसी प्रकार का अस्त्र शस्त्र न तो मेरी हत्या ही कर सकती है और न ही उनसे मेरे अंगों को छिन्न भिन्न हो सकते हैं। यदि तुम इस स्त्री को मेरे पास छोड़कर चले जाओगे तो मैं तुम्हें वचन देता हूँ कि मैं तुम्हें नहीं मारूँगा। विराध के वचनों से क्रोधित राम ने उसे तत्काल तीक्ष्ण बाणों से भेदना आरंभ कर दिया। राम के बाण विराध के शरीर को छेद कर रक्तांजलि हो पृथ्वी पर गिरने लगे। इस प्रकार जब घायल होकर विराध त्रिशूल ले राम और लक्ष्मण पर झपटा तो दोनों भाइयों ने उस पर अग्निबाणों की वर्षा आरंभ कर दी, किंतु विराध पर उनका कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ा। वे केवल उसके त्रिशूल को ही काट सके। फिर जब भयंकर तलवारों से दोनों भाइयों ने उस पर आक्रमण किया तो वह sita को छोड़ राम और लक्ष्मण दोनों को भुजाओं में पकड़कर आकाश मार्ग से उड़ चला। राम ने लक्ष्मण से कहा, भाई, हमें जिस ओर यह राक्षस ले जा रहा है, बिना विरोध के हमें उधर ही चले जाना चाहिए, यही हमारे लिए उचित है। विराध द्वारा ram lakshman को ले जाते देख sita विलाप करने करके कहने लगी, हे राक्षस राज, इन दोनों भाइयों को छोड़ दो, मैं तुमसे प्रार्थना करती हूँ। sita के आर्तनाद करने पर क्रोधित होकर दोनों भाइयों ने विराध की एक एक बाह मोड़कर तोड़ डाली। वह मूर्छित होकर पृथ्वी पर गिर पड़ा। लक्ष्मण उसे सचेत करके बार बार उठा उठाकर पटकने लगे। वह घायल होकर चीत्कार करने लगा। तभी राम बोले, लक्ष्मण, वरदान के कारण यह दुष्ट मर नहीं सकता, इसलिए यही उचित है कि हमें भूमि में गड्ढा खोदकर इसे बहुत गहराई में गाड़ देना चाहिए। लक्ष्मण गड्ढा खोदने लगे और राम विराध की गर्दन पर पैर रखकर खड़े हो गए। तब विराध बोला, प्रभु, वास्तव में मैं तुम्बरु नाम गंधर्व हूँ। कुबेर ने मुझे राक्षस होने का शाप दिया था। मैं शाप के कारण राक्षस हो गया था। आज आपकी कृपा से मुझे उस शाप से मुक्ति मिल रही है। राम और लक्ष्मण ने उसे उठाकर गड्ढे में डाल दिया और गड्ढे को पत्थर आदि से बाँध दिया। सारा van प्रांत उसके आर्तनाद से गूंज उठा। अगला कथा मैं दूसरे वीडियो में सुनाऊँगी। तो फ्रेंड्स, मेरे वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, नमस्कार।